तो अभी हम लोग सबसे पहले ये जो Computer है इसको हम लोग चलाएंगे। इसमें जो खराबी है आपको दिखाएंगे अभी। तो इसको यूपीएस को पहले हम लोग ऑन करेंगे, जो कि बैटरी को अभी इसको पावर देंगे सीपीयू पे। तो देने के बाद इस पर, तो अभी आप लोग देख सकते हैं इस पर पावर नहीं आ रहा है। तो इसका जो मेन प्रॉब्लम हो सकता है, मदरबोर्ड का प्रॉब्लम हो सकता है। इसका प्रॉब्लम और भी हो सकता है, जैसे कि रैम का भी हो सकता है, प्रोसेसर के भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर मदरबोर्ड का ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी हम लोग इस Computer को जो कि सॉल्व नहीं करेंगे, मतलब इसको ठीक नहीं करेंगे। अगर आपको इसको सीखना है किस प्रकार से इसको हम लोग जान सकते हैं कहाँ पे प्रॉब्लम है, तो वीडियो के नीचे कमेंट्स पे आप लिख सकते हैं जो कि किस पर प्रॉब्लम आ रहा है वो बताने के लिए। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा किस प्रकार से इसको हम लोग रिपेयर कर सकते हैं। और आज हम लोग बनाएंगे एक नया टेक्नोलॉजी का एक Computer, ठीक है। तो असेंबलिंग करेंगे इस Computer को और साथ ही साथ आपको दिखाएंगे ओल्ड मॉडल का Computer किस प्रकार से होते हैं और नया मॉडल का Computer किस प्रकार से होते हैं, सब कुछ आपको डिटेल्स में इस वीडियो में बताएंगे। तो अभी चलिए नया जो Computer है उसको हम लोग असेंबलिंग करते हैं।
Robotics Kanti.
This video sponsor by Altium dot com. यहाँ पे आप लोग आसानी से Schematic बना सकते हैं, PCB डिजाइन कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के गड़बड़ फाइल, बोम फाइल, ये सब कुछ आसानी से क्रिएट कर सकते हैं इस software पे। इस software के ट्रायल के लिए नीचे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करें।
तो यहाँ पे एक कैबिनेट हमने ले लिया है जो कि ब्लैंक है, ठीक है। आप कोई भी कैबिनेट आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि प्रोसेसर, Computer का जो मेन ब्रेन होते हैं ये प्रोसेसर, ये मैंने लगाया है आई सेवन का, ठीक है। तो आई सेवन का प्रोसेसर हमने इस पर लगाएंगे। और, और एक है यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड, ठीक है। तो आप अगर गेम टीम खेलेंगे तो गेम वगैरह खेलने के लिए आप इस ग्राफिक्स कार्ड को यूज कर सकते हैं, या फिर एडिटिंग के लिए भी ग्राफिक्स कार्ड यूज करना जरूरी होगा। तो ये रहा ग्राफिक्स कार्ड। और अभी इसमें आप देख सकते हैं ये है एस एम, जो कि एस एम पी एस, जो कि पावर सप्लाई, जो हमारे Computer का जो पावर सप्लाई होगा वो इसमें से आउटपुट होगा। ये एक एस एम पी एस जो कि 500 वाट का होगा। तो ये एस एम पी एस हम लोग यूज करेंगे। अगर इसको यूज नहीं करेंगे तो Computer जब भी रेंडरिंग पे लाएंगे या फिर हाई कॉन्फ़िगरेशन का गेम खेलेंगे तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो सकता है। तो अभी यहाँ पे लास्ट पे आप देख सकते हैं जो कि मदरबोर्ड, ठीक है। तो ये मदरबोर्ड हमने ले लिया है, गीगाबाइट का मदरबोर्ड ले लिया है। तो इस मदरबोर्ड पे हम लोगों को फिट करना होगा हार्ड डिस्क वगैरह सब कुछ आपको फिट करना होगा। और हार्ड डिस्क जो होगा वो एक्चुअल में क्या है, हार्ड डिस्क हम लोग इस पे फिट करेंगे दो तरह का हार्ड डिस्क फिट करेंगे। तो आप लोगों को सबसे पहले हार्ड डिस्क का कॉन्फ़िगरेशन आपको बता देते हैं एक्चुअली में हार्ड डिस्क में क्या होते हैं, क्या हार्ड डिस्क में रहता है और कितने प्रकार का हार्ड डिस्क होते हैं। तो चलिए हार्ड डिस्क को देखते पहले। तो सबसे पहले का जो हार्ड डिस्क होते हैं वो कुछ अलग प्रकार का होते हैं, तो वो हार्ड डिस्क मेरे पास अभी नहीं है। तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं उसके बाद जो हार्ड डिस्क आया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पिन जो है वो बहुत ही बड़ा होते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे पिन होते हैं। यहाँ पे पावर कनेक्शन होगा और यहाँ पे डाटा केबल जो कि लगेगा। ये इस हार्ड डिस्क को हम लोग पाटा हार्ड डिस्क भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही पुराना मॉडल का हो गया है। तो ये एक्चुअली हम लोग अभी फिट नहीं करते क्योंकि ये जो लंबा केबल है वो मदरबोर्ड पे अवेलेबल नहीं है अभी, ठीक है। तो अभी कन्वर्ट होके आ गया है। ये जो हार्ड डिस्क आप देख रहे हैं ये साटा केबल है, ठीक है। इस पर साटा हार्ड डिस्क हम लोग लगा सकते हैं। यहाँ पे पावर कनेक्शन लगेगा, यहाँ पे साटा डाटा केबल लगेगा, बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। तो ये जो बड़ा वाला आप देख रहे हैं इसको पावर हम लोग लगाएंगे और छोटा वाला पे साटा केबल लगाएंगे। और ये हार्ड डिस्क बहुत ही स्लिम होते हैं और इस पे जो कि आप बहुत ज्यादा हार्ड डिस्क का स्पेस भी ले सकते हैं। तो इसके बाद जो आ गया है अभी अभी चल रहा है ये जो आप देख रहे हैं एस एस डी। तो इसका मॉडल है एस एस डी। ये थोड़ा चीप होते हैं। तो इसका जो केबल वही साटा का सिस्टम का ही केबल है, सेम सेम टू सेम होगा, ठीक है। तो ये केबल आप इसको ही यूज कर सकते हैं। करने के बाद ये आसानी से काम करेगा और इसका स्पीड भी ज्यादा होगा। ये जो नॉर्मल हार्ड डिस्क होते हैं इससे स्पीड ज्यादा होते हैं। और अभी ये जो एस एस डी है इसको चेंज होके और एक आ गया है, आप इसको देख सकते हैं ये वाला हार्ड डिस्क। ये एक्चुअली में लेटेस्ट मॉडल का जो Computer का जो मदरबोर्ड होते हैं इस पर फिट होते हैं। तो मदरबोर्ड पे डायरेक्ट फिट होते हैं रैम की तरह। तो इसको हम लोग एन वी एम ई जो कि हार्ड डिस्क बोलते हैं, ये और भी ज्यादा चीप होते हैं। तो अभी सभी को हम लोग फिट करेंगे, लेकिन पाटा हार्ड डिस्क को छोड़ के हम लोग साटा हार्ड डिस्क को लगाएंगे और इसको भी फिट करेंगे इसी मदरबोर्ड पे। तो आप लोगों को दिखाएंगे। और जो विंडोज रहता है मतलब सी ड्राइव जो होते हैं उसको हम लोग ये जो आप देख रहे हैं इस हार्ड डिस्क पे हम लोग सी ड्राइव को रखेंगे और अदर जो डाटा होगा वो अलग से साटा हार्ड डिस्क पे हम लोग रखेंगे। तो इसके अलावा और भी चीज होते हैं जो कि रैम। तो रैम एक्चुअल में जरूरत होते हैं, सभी Computer पे लगते हैं, मोबाइल पे लगते हैं, मतलब किसी भी मदरबोर्ड पे रैम के बिना काम नहीं करेगा। तो रैम हम लोग लगाएंगे, टोटल रैम हम लोग थर्टी टू जी बी हम लोग इस पे फिट करेंगे। तो हार्ड डिस्क जो होते हैं, हार्ड डिस्क के अंदर एक्चुअली में क्या होते हैं, हार्ड डिस्क जो हम लोग अगर खोलेंगे इसके अंदर एक इस तरह डिस्क रहता है। तो इसी डिस्क पे हम लोग जो भी डाटा हम लोग इस पे राइट करेंगे इस पर राइट हो जाएगा। उसके बाद हम इसी हार्ड डिस्क के राइट को हम लोग यूज करके डाटा को निकाल सकते हैं, डाटा को सेव कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग इसके अंदर कर सकते हैं। इस तरह का ओल्ड मॉडल का होते हैं, लेकिन नया मॉडल का जो हार्ड डिस्क होते हैं वो एक्चुअली में मेमोरी कार्ड की तरह ही होते हैं, ठीक है। तो ये एक चिप रहता है, चिप के अंदर ये फिट होते हैं, लेकिन स्पीड ज्यादा होते हैं। तो अभी चलिए इसको हम लोग असेंबलिंग करते हैं। तो यहाँ पे मदरबोर्ड को सबसे पहले हम लोग ओपन करेंगे। तो इसके अंदर कुछ सेटिंग वगैरह, मतलब इस पर कुछ फिट करना होगा। तो मदरबोर्ड को हम लोग निकाल लेंगे। तो मदरबोर्ड को अभी देखिए निकाल दिया। तो देखिए ये बहुत ही खूबसूरत एक मदरबोर्ड दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इसके पीछे अगर देखेंगे तो यहाँ पे प्रोसेसर का लगाने का स्टील वगैरह इसमें है। तो अभी इस पे हम लोग लगाएंगे सबसे पहले प्रोसेसर को। आई सेवन का प्रोसेसर होते हैं, इसको हम लोग खोलेंगे। इसके अंदर ही आपको मिल जाएगा, इसका जो फैन, कूलिंग फैन है, इसके अंदर ही मिल जाएगा आपको। तो कूलिंग फैन को ध्यान से आपको निकालना होगा, क्योंकि इसके जो मिडल पे आप देख रहे हैं ये पेस्टिंग है। ये अगर निकल गया तो प्रोसेसर हीट जो होगा वो ज्यादा हीट हो जाएगा। तो ये रहेगा तो हीट कम होगा, क्योंकि प्रोसेसर का जो हीटिंग है वो इसके साथ कूलिंग पे लगा रहता है इस पेस्ट के जरिए। जो मेन जो इसका ब्रेन होते हैं, प्रोसेसर को हमने खोल दिया है अभी। तो इसके अंदर जो पिन रहता है ये पहले रहता था 775, अभी इसका पिन जो है वो हो गया है जो कि 1200, इतना सारा पिन इसमें हो गया है। तो अभी इसको हम लोग यहाँ पे फिट करेंगे। इसका जो मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड के अंदर यहाँ पे हम लोग प्रोसेसर को फिट करना होगा। तो इसके लिए हम लोगों को इसका जो प्लास्टिक है इसको हम लोग हटा देंगे। तो अभी इसके अंदर पिन बहुत सारा होगा, वहां पे आप उंगली मत लगाइएगा क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव है। तो इस तरह हम लोग इसको ओपन करेंगे। तो अभी आप यहाँ पे प्रोसेसर को देख सकते हैं। प्रोसेसर के दो तरफ दो गैप रहता है, ठीक है। उसी गैप को आपको मिला के यहाँ पे लगाना होगा। यहाँ पे भी दो गैप है, तो उसी गैप पे हम लोग इसको अच्छी तरह पे यह इस तरह फिट कर देंगे। तो देखिए ये बहुत ही आसानी से इसमें फिट हो गया है। अभी ये कंप्लीटली फिट हो गया है यहाँ पे। तो अभी हम लोग सिर्फ इसका जो फैन है, कूलिंग फैन, इसको हम लोग फिट करेंगे। इसका जो पिन है, चार पिन रहता है, प्लास्टिक का होता है। इसको हम लोग चार होल पे, मदरबोर्ड के चार होल होते हैं, इसी होल पे हम लोग फिट करेंगे, ठीक है।
और अभी फिट होने के बाद इसको सिर्फ दबा देंगे, सभी को दबा देंगे तो अच्छी तरह लॉक हो जाएगा। लॉक करना जरूरी है, नहीं तो जो कि सीपीयू है वो रिस्टार्ट हो जाएगा। तो अभी देखिए अच्छी तरह लॉक हो गया है, बहुत ही मजबूत से, ठीक है। सीपीयू फैन यहाँ पे लिखा रहा है, इसके अंदर हम लोगों को इसको जस्ट फिट कर देना होगा। तो इस तरह हम लोग फिट कर देंगे। तो अभी फैन का जो वायर है वो हमने यहाँ पे फिट कर दिया है। तो ये जो मदरबोर्ड है इसके अंदर बहुत सारे कनेक्शन होते हैं और बहुत ही इजी से आप कनेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि केबल जो है वो जहां पे भी लगेगा, अगर उल्टा लगाएंगे तो ये फिट नहीं होगा, उस तरह का ये केबल है। अगर सीधा लगाएंगे तो ही ये फिट होगा किसी भी केबल में, ठीक है। तो अभी इस पर रैम लगेगा, यहाँ पे जो पावर कनेक्शन होगा एस एम पी एस पे जो आएगा वो पावर कनेक्शन होगा, यहाँ पे होगा H D M I A T X का जो कनेक्शन यहाँ पे होगा, ठीक है। और इस तरफ आप देख सकते हैं पीसीआई स्लॉट, मतलब आप अलग से कोई कार्ड लगाएंगे वो पीसीआई स्लॉट पे लगाएंगे। ग्राफिक्स कार्ड के लिए ये केबल अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि एनवीएमई जो हार्ड डिस्क हमने बताया था, जो कि ये जो लेटेस्ट मॉडल का हार्ड डिस्क होते हैं, ये एनवीएमई हार्ड डिस्क यहाँ पे लगेगा या फिर यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। दो केबल इसमें दे दिया है। तो सब कुछ इंस्ट्रक्शन आप इसके मदरबोर्ड के साथ जो कि मैनुअल बुक आते हैं इस पर अवेलेबल दे दिया है। आप इसको देख के भी आप इसको फिट कर सकते हैं, बहुत ही इजी है। तो ये जो आप रैम देख रहे हैं, ये रैम पे, रैम के अंदर इसका भी मॉडल होते हैं, बहुत सारे मॉडल होते हैं, D D R two, D D R one, D D R three, D D R four, इस तरह का मॉडल बहुत सारे होते हैं। तो रैम का जो गैप होते हैं, गैप देखिए इस तरफ ज्यादा होते हैं और इस तरफ कम होते हैं। तो रैम का यहाँ पे स्लॉट जो है उस तरफ यहाँ पे भी देखिए मिडल पे एक गैप रहता है, मतलब यहाँ पे कम होता है, यहाँ पे ज्यादा होता है, मतलब कम को कम के रखना होगा, ज्यादा को ज्यादा पे रखना होगा, और अगर उल्टा लगाएंगे तो फिट नहीं होगा। इस तरह हम लोग इसको फिट कर देंगे। तो इसके दो साइड का जो क्लिप है इसको हम लोग खोलेंगे, खोलने के बाद यहाँ पे हम लोग लगाएंगे और इसको पुश कर देंगे, सीधा करके पुश करना होगा। तो देखिए ये आसानी से फिट हो गया है। क्लिप को हटाइए, अभी गैप को मिला के आप आसानी से इसको दबा के फिट कर दीजिए, बस हो गया। तो अभी देखिए एनवीएमई हार्ड डिस्क जो है वो हम लोग यहाँ पे फिट करेंगे, यहाँ पे भी फिट कर सकते हैं, लेकिन हम लोग फिट करेंगे यहाँ पे, अपना मर्जी है कहाँ पे भी फिट करेंगे। तो यहाँ पे इस जैक को इस तरह लगा देंगे और इसको दबा के यहाँ पे जो कि हम लोग पिन लगा देंगे। तो यहाँ पे स्क्रू को हम इस प्रकार से फिट करके इसको घुमा के लगा देंगे। तो अभी देखिए ये फिट हो गया है, अभी कंप्लीट हो गया। अभी अब हम लोग इसको जो कि कैबिनेट पे हम लोग सेट करेंगे। तो अभी तो आपने देखा है किस किस प्रकार का इसका अंदर पार्ट्स लगेगा और क्या क्या हार्ड डिस्क वगैरह लगेगा। और अभी हम लोग इसको असेंबलिंग करेंगे, लेकिन वीडियो अभी ज्यादा बड़ा हो गया है तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको दिखाएंगे किस प्रकार से इसको असेंबलिंग करते हैं और इंस्टॉल वगैरह करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू दोस्तों, बाय।